इनका गुंडा राज खतम करने का दावा हमने देखा, शर्माती है सी सरकार, एक दलित समाज की बच्ची के साथ पलातकार हुआ, योगी जी आपकी ताना साही से ये उत्तर प्रदेश नहीं चलेगा, नरेंद्र मोदी अपने एक देश के पत्रकार के लिए स्रधांजली के द हम लला हम आएंगे चंदा चोरी कराएं, चंदा चोरों से लात हैं generations साथियों पूरे उत्तर प्रदेश में ये सदसिता का अभ्यान चल रहा है एक महीने में एक-तरोर्फद सदस्य बनाना है और जब मैं एक महीने में एक तरोर सदस से बनाने की बात कर रहा हो तो इसका मतलब हर विदान सबा में हमें पचीस हजार मिंबर बनाने हैं पचीस हजार और अगर हमने पचीस हजार सदस से एक महीने के अंदर एक विधान सवा में बना लिया तो दो महीने के बाद हर विधान सवा में तीन-तीन हजार कारकरताओं का संबेलन होगा और उसके बाद आम आदमी पार्टी का पर्चम आपकी विधान समा में 2022 में लहराने का काम हम करें आज एक ऐसी सरकार उत्तर प्रदेश में चल रही है आदित तनाज जी की सरकार जिसने दावा किया था कि गुंडा राज खतम करेंगे जिस सरकार ने दावा किया था कि भुरस्ता चार खतम करेंगे इनका गुंडा राज खतम करने का दावा हमने देखा व्लाफ प्रमुक के चुनाओं में महिला का चीर हरन किया गया शर्माती है सी सरकार जिसमें महिलाओं की जट सुरक्षित नहीं है हमने देखा इसी उत्तर कुदेश के अंदर हात्रस का कांड हुआ एक दलित समाज की बच्ची के साथ बलातकार हुआ इसी अलिगर के इस्पताल में इलाज के लिए उनके परिवार वाले भटकते रहे और बात में दिल्ली जाकर उस लड़की ने डम तोड़ दिया लेकिन एक गरीब की बेटी को आदित नात के राज में रात में दो बजे जला दिया जाता है शर्माती है ऐसी सरकार उत्तर प्रदेश की सत्ता पर है हम सबको ये समझना होगा कि ये देश एक कॉंस्टिचूशन से चलेगा एक संभिधान से चलेगा जो संभिधान डॉक्तर बाबा साथ भीम्रा अंबेट करने बनाया है और मैं बोदी जी से कहना चाहता हो योगी जी से कहना चाहता हो योगी जी आपकी ताना साही से ये उत्तर प्रदेश नहीं चलेगा बाबा साहथ के संभिधान से डेमोक्रेसी से लोगतर से उत्तर प्रदेश चलेगा क्या हो रहा है इस देश के अंदर दानिश शिद्धी की नाम का एक पत्रकार एक फोटो जेनलिस्ट एक मसूर फोटो जेनलिस्ट जिसके तिरंगे की तस्वीर देखिए तो आपका सीना चोड़ा हो जाता है जिसके परवना की महामारी के दोरान पैदल चलते हुए लोगों की तस्वीरे देखिए तो आपके मन में गरीबों कितनती दर्द पैदा होता है आतंग माद के खिलाफ अफगानिस्तान में उस दास आतंग माद के खिलाफ लड़ते लड़ते दानिश शिद्दीकी ने अपनी जान दे दी उसकी शहादत हो गई लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ना है पूरी दुनिया के लिए उसके लिए स्रद्धान जली दी पूरे दुनिया के पत्रकार उने उसके लिए स्रद्धान जली दी लेकिन देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी अपने एक देश के पत्रकार के लिए स्रद्धान जली के दो सब्ध नहीं बोल पाते अपसोस है ऐसी ओची और सम्वेदंगीन माज़सिक्ता का पढ़ान मुंत्री हमारे बेश में अरे दानिश सिद्धी की तो तालिवान या अतंग पात का शिकार हुआ दानिश सिद्धी की के लिए अफगानिस्तान के रास्टपती ने भी अपसोस के सब्द जाहिर किये आप तालिवान या अतंग वादियों के खिलाफ बोलने से डरते क्यों है ये पुरा देश साथ से जानना चाहता है आप बताईए इस बात को आप दानिश सिद्धी के लिए नहीं बोलते हैं आप इस देश में सेलेक्टिव तरीके से अपनी स्रद्धान जिली देते हैं आप सोच जाहिर करते हैं ये आपके विचार है ये आपकी सोच है ऐसे मुल्क आगे बढ़ेगा इस मुल्क को आगे बढ़ाने का एक ही तरीका है इन नफरत भैलाने वाले चंदा चोरों को इस बार 2022 के चुनाओं में आपको हराना है चंदा चोर मतलब समझ गए ना क्यों ने चंदा चोर इन चंदा चोर ने क्या किया है उध्या के अंदर पता है आपको इनकी चल्डा चोरी मैंने खोली एक जमीन खरीदा दो करोन रुपए में प्रभुस्री राम के नाम पे साथ बच के दस मिनट पे साम को और वही जमीन पाँच मिनट के बाद साड़े-अठारा करोन रुपए में राम के नाम पे बेच दी पहले बात बाई नारा लगाते थे राम लला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे अब बात बाईयों का नारा हो गया राम लला हम आएंगे चंदा चोरी करा रहे हैं राम राम जपना पराया माल राम राम जपना पराया माल ये काम कर रहे हैं भाजपाई दो का ठारा बाजपाईयों का नाम क्या हो गया आज कल दो का ठारा दो का साड़े अठारा कैसे करते हैं और कानपुर के लोगों ने तो बैनर लगा दिया लीगणवाले भी लगा दो कानपुर वालों में क्या वेनर लगाया चंदा चोरों से चंदा चोरों से चंदा चोरों से सावधान हो जाओ अरे जो राम के नहीं हुए वो आम के क्या होंगे ये बात से सावधान है ये ऐसे चंदा चोरों लोग है और क्या करते हैं ये काम आपको नहीं समझ में आता तो अभी 73 साल हुआ आगे 73 साल भी हमारा आपका भला होने वाला नहीं है मेरी बात बुरी लगे तो मुझे माप कर अर्विंद केद्रिवाल प्रचार करते हैं हम लोग प्रचार करते हैं आम आदमी पार्टी वाले प्रचार करते हैं चौद्री सुरंदर जी प्रचार करते हैं तो कहते हैं भाईयों और वेहनों आपको अपने बच्चों के लिए अच्छा स्कूल चाहिए कि नहीं चाहिए मैं अलीगरवालों आपसे पूछना चाहता हूँ आपको अपने बच्चों के लिए अच्छा स्कूल चाहिए कि नहीं चाहिए हाथ उठाके बताएए हाथ उठाके बताएए पीछे तर चाहिए अच्छा स्पताल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए मोहला क्लीनिक होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए नवजवानों को नौकरी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए वेरोजगारी भट्ता मिलना चाहिए कि नहीं अब भादपाई क्या पूस्ते है मोदी जी क्या पूस्ते है योगी जी क्या पूस्ते है भाजपा के कार करता क्या पूछते हैं गाउं गाउं में जाके क्या पूछते हैं गली महलों में जाके क्या पूछते हैं बताओ समसान होना चाहिए कि नहीं होना तो समसान पूछने वाले का मतलब हो गया मन्हूसियत की बात करने वाला कौन लोग हो गए ये मन्हूस लोग कौन लोग हो गए मन्हूस क्या कुछते हैं समसान चाहिए की मन्हूस लोग क्या कुछते हैं समसान चाहिए की है कि नहीं मन्हूसियत की बात जोर से बो मन्हूसियत की बात करते हैं 2017 के चुनाओं में गली महले में जाके समसान चाहिए समसान चाहिए समसान चाहिए और करोना की महामारी में गाओं गाओं में समसान बना दिया गाओं गाओं में समसान बना दिया आज में इस मंच से ऐलान करना चाहता हूँ और आप लोग भी अपने दिल और दिमाग में एक संकर लेना, हमको समसान बनाने वाली पार्टी नहीं चाहिए, हमको स्कूल बनाने वाली पार्टी चाहिए, हमको स्कूल बनाने वाली पार्टी चाहिए हमको अस्पताल बनाने वाली पार्टी चाहिए हमको फ्लाइबर बनाने वाली पार्टी चाहिए हमको बेरोजगारी भत्ता देने वाली पार्टी चाहिए हमको नौजवानों के लिए रोजगार देने वाली पार्टी चाहिए हमको किसान का फसल का डाम देने वाली पार्टी चाहिए समसान बनाने वाली पार्टी नहीं करें तो समसान बनाने वाली पार्टी को इस बार चुनाओं में क्या करना है समसान में तिलांजली दे कर आना है जाडू लगाकर इनका भूत कैसे उतरता है ओज्ञा लोगों को देखे उपके नहीं गाओं में हमारे गाओं में जब ओज्ञा लोग आते हैं तो कहते हैं इसको भूत चल गया कैसे उतरेगा जाडू मारता है तो इन भाज़पाईएं को जो समसान बनाने का भूत चड़ा है इनका भूत हम लोग ज़ाडू से उतरने का काम करें ठीक है तैयार है आप लोग तो अपना मोबाइल निकालिए सब लोग मुबाइल निकाल कर अपने हाथ में उपर हाथ में दिखाईए और आम आदमी पार्टी के मेंबर बन जाईए मैं एक नमबर बता रहा हूँ वही नमबर डायल करना है नमबर सुन लीजिए आप लो नाइन वान थाइब वान फूर जीरो थ्री फूर जीरो थ्री फिर से हिंदी में बोल दे रहा हूँ इक्यानवे इक्यावान चार सो तीन चार सो तीन यही नमबर डायल कर दीजिए आपको मेसेज आ जाएगा आप आम आदमी पार्टी के सदस्ट बन गए और मैं मोनिका जी से चाहूँगा हाँ इस पूरे इलाके में 20 टीम बना दीजिए और 20 टीम बना कर आप लोग आम आदमी पार्टी का सदस्ता अभियान चलाएए एक हजार मेंबर आपको हर विरहान सभा में डेली बनाना है रोज बनाना है तब आप 25 जार सदस्त बना पाएंगे बहुत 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 जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें